नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। मैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे CTET paper 2 यानी कि SST का हमारा जो हम तैयारी शुरू कर चुके हैं अपनी, उसका हमारी ये नेक्स्ट क्लास है, नेक्स्ट लेक्चर है। इससे पहले वाला जो लेक्चर रहा है, यानी कि इससे पहले हमने जो solar system है, सौर मंडल है, उसके बारे में बहुत अच्छे से बातें क्लियर कर ली हैं। तो हम बस यहाँ पर CTET की जो दृष्टि है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे, यानी कि CTET में जिस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहले हम ये चैप्टर क्लियर करेंगे अपना जो भी टॉपिक है, फिर इसके बाद जो इसके एमसीक्यूज क्वेश्चन होंगे वो हम कवर करेंगे। और उस एमसीक्यूज क्वेश्चन में भी हम आपके लिए एक वैरायटी लेकर आए हैं कि उसमें हम जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ऐड करते हुए चलेंगे CTET के, ठीक है, टॉपिक वाइज एमसीक्यूज करेंगे। तो आप सभी अगर अभी तक आप सभी में से किसी ने भी सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो फटाफट कर लो, CTET की पूरी तैयारी करवाई जाएगी यहाँ पर। तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। इसके साथ एक और इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि हमारे यहाँ पर जो DSSSB T G T social science की प्रिपरेशन है वो भी करवाई जाती है। तो CTET क्लियर करने के बाद आपको अपर लेवल का एग्ज़ाम भी देना है, तो उसमें आपके लिए हेल्पफुल रहेगी जो TGT social science की क्लासेस हैं, तो उसे भी आप कर सकते हो। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो ये आज का टॉपिक है वो हमने लिया है आरंभिक नगर। तो आरंभिक नगर की बात की जाए तो इसमें हमें दो सभ्यताओं के बारे में पढ़ना है। एक तो हमें पढ़ना है हड़प्पा सभ्यता के बारे में, दूसरा हमें पढ़ना है वैदिक सभ्यता के बारे में। तो आज की क्लास में हम करेंगे हड़प्पा सभ्यता। तो हड़प्पा सभ्यता को हम सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं, आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है। अब हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा जाता है, इसके पीछे एक रीज़न है। रीज़न ये है कि सबसे पहले जो हड़प्पा स्थल है वो सिंधु घाटी पर खोजा गया था, इसलिए इसे सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद जो हड़प्पा सभ्यता है ये कौन सी सभ्यता है, ये है ताम्रपाषाण कालीन सभ्यता, आपको ये बात ध्यान रखनी है। तीसरी बात यहाँ पर ध्यान रखनी है कि ये जो हड़प्पा सभ्यता रही थी बहुत समय पहले, तो वो कब से लेकर कब तक की थी वो भी हम देखेंगे अभी। तो बहुत समय पहले जो हड़प्पा सभ्यता पनपी थी, हम इसे पनपना कहते हैं, ठीक है। जो पनपी थी उसमें क्या हुआ था कि जो कौन कौन से जो क्षेत्र हैं भारत के वो आए थे। तो उससे पहले भारत और पाकिस्तान कोई भी ऐसा नहीं था, यानी कि भारत पाकिस्तान नहीं थे। तो उस टाइम पर जो था भारत पाकिस्तान दोनों एक थे। तो बहुत सारे जो इसके क्षेत्र हैं वो पाकिस्तान में जा चुके हैं। तो अगर हम देखें तो कुछ हिस्से भारत में हैं तो कुछ हिस्से पाकिस्तान में हैं, तो उसे हमें मैप के साथ देखना पड़ेगा। और अफगानिस्तान में भी कुछ इसके हिस्से रहे हैं। तो अगर उत्तर पूर्वी अगर हम अफगानिस्तान की बात करें तो वहाँ पर इसके हिस्से हैं। पाकिस्तान की बात करें तो उत्तर पूर्वी जो पाकिस्तान है वहाँ पर भी इसके हिस्से रहे हैं, क्षेत्र रहे हैं। भारत की बात करें तो भारत में जो उत्तर पश्चिम का जो क्षेत्र आता है वहाँ पर रहे हैं। तो फटाफट मैप के साथ देख लेते हैं जिससे हमें याद हो जाए।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने भारत का मैप लिया है और उसमें मैंने जो हड़प्पा सभ्यता है वो लिए हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे दो सभ्यताएं इंपॉर्टेंट रही है, हड़प्पा सभ्यता और वहाँ पर उसमें जो था मोहनजोदड़ो था, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो, लोथल, जो एक कालीबंगन हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे हड़प्पा क्षेत्र हैं। पाकिस्तान की बात की जाए तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में जा चुका है, लोथल जो है वो भी वहीं पर जा चुका है, और सिंधु घाटी के जो क्षेत्र हैं कुछ यहाँ पर अफगानिस्तान के आसपास हैं, कालीबंगन ये हमारे राजस्थान में कालीबंगन है, ठीक है। कैसे याद रखेंगे, राजस्थान में बहुत धूप पड़ती है, इस तरीके से याद कर सकते हैं, बहुत धूप पड़ती है तो मान के चलते हैं वहाँ की मिट्टी काली, और I think वहाँ पर काली मिट्टी होती है, तो इससे कालीबंगन, ठीक है। यहाँ पर ये हो गया। बहुत सारे जो क्षेत्र है इस तरीके से हैं हड़प्पा सभ्यता के, पर यहाँ पर इसी साइड इसी एरिया में रहा है हड़प्पा सभ्यता का, ठीक है। अब चलिए हम अपने दोबारा से अपने लेक्चर पे आते हैं। तो अब हम आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि जो हड़प्पा सभ्यता है उसका किस प्रकार से उद्भव हुआ, यानी कि वो कैसे पनपी थी, वो हमें देखना है। तो अगर पहली बार अगर सभ्यता का अगर हम उद्भव की बात करते हैं, पनपी इसके बारे में तो हमें नहीं पता चलेगा, पर हम हमने किस तरीके से हड़प्पा सभ्यता की खोज की इसके बारे में हमें देखना है। यानी कि पहली बार जो चार्ल्स जो मेंशन थे उन्होंने 1842 में क्या किया था, हड़प्पा सभ्यता की खोज के लिए प्रयास किया था। आपको ध्यान रखना, फर्स्ट टाइम पूछा जाता है तो वो है चार्ल्स मेंशन, और कब हुई, कब किया था इन्होंने ये प्रयास, 1842 में किया था। दूसरी बात यहाँ पर ध्यान रखनी है कि ये जो थे ये सफल नहीं हुए, तो इसके बाद जो अलेक्जेंडर कनिंघम है इनका नाम भी फेमस है हड़प्पा सभ्यता की खोज को लेकर। तो इन्होंने क्या किया था, जो हड़प्पा के जो कुछ क्षेत्र हैं उनकी यात्रा की थी नाइनटीन एटीन फिफ्टी सिक्स में, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। इसके बाद असल में सफलता किसको हासिल हुई, किसने खोज की, तो सबसे पहली बार हड़प्पा कालीन अगर स्थल की खोज की बात की जाए तो वो थी जॉन मार्शल ने की 1921 में, तो ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बार किसने शुरुआत की थी वो पूछा जाता है तो चार्ल्स मेंशन, और किसने जो है खोज कंप्लीट की, किसने हड़प्पा स्थल की सबसे पहले खोज करके दिखाई, तो वो नाम है जॉन मार्शल 1921, ठीक है। अब समय अवधि की बात की जाए, हड़प्पा कालीन जो स्थल हैं, जो समय अवधि की, यानी कि जो स्थल पनपे थे हड़प्पा जो कालीन समय था उसमें जो स्थल पनपे थे, जो हड़प्पा कालीन सभ्यता पनपी थी, वो कौन सी समय अवधि के बीच में रहा था। तो ये जो है, ये अगर देखा जाए तो जो कार्बन एक तरीके से आपको पता होगा साइंस में जो होता है, जो भी पुरानी वस्तुएं होती हैं उसके अकॉर्डिंग जो है ये चीज़ें देखी जाती हैं, एक जो विधि भी रहती है इसकी कार्बन विधि जिसे कहा जाता है। तो समय अवधि की बात की जाए 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक का समय अवधि के बीच में रही है हड़प्पा सभ्यता जब पनपी थी, ठीक है, ध्यान रखना। बीसी यहाँ पर ईसा पूर्व होता है, आपको ध्यान रखना है, ईसा पूर्व यानी कि जो क्राइस्ट है उसके जन्म के बाद। अब नेक्स्ट देखते हैं हम अपना जो हड़प्पा सभ्यता है उसकी विशेषता देखनी पड़ेगी। ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आगे जब अपर लेवल पर जाएंगे आप, यानी कि और CTET क्लियर करने के बाद और एग्जाम देंगे तो काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन वहाँ पर आते हैं। और यहाँ पर ये चैप्टर बहुत इजी है, तो यहाँ पर इससे शुरुआत की जा रही है हिस्ट्री की, जिससे आपको पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आएगा। हम हर चैप्टर अपना इंटरेस्ट लेकर ही पढ़ेंगे। तो देखिए, हड़प्पा सभ्यता की विशेषता की बात की जाए अगर, तो इसमें क्या है, नगर जो होते हैं वो दो भागों में विभाजित है, यानी कि अगर हमने देखा, एनालाइज किया कि किस तरीके की हड़प्पा सभ्यता थी, तो वहाँ पर जो नगर योजना योजना रही है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही है नगर योजना। तो उसमें क्या हुआ था, नगर योजना की बात की जाए तो नगर किस तरीके के थे वहाँ पर, तो नगर जो थे वो दो भागों में डिवाइड हैं, एक तो पश्चिमी भाग और एक जो है पूर्वी भाग। जो पश्चिमी भाग है उसे दुर्ग कहा गया, ठीक है, ये नाम ध्यान रखना है, पश्चिमी भाग को दुर्ग कहा गया। और जो पूर्वी भाग है वो कैसा था, वो बड़ा दिखाई देता था, बड़ा क्षेत्र था, पर वो नीचे की तरफ था, तो इसलिए इसे निचला जो शहर कह सकते हैं, निचला नगर कह सकते हैं, इसलिए कहा गया इसे, ठीक है। और पश्चिमी जो भाग है वो क्या था, काफ़ी छोटा था, पर वो क्या, और इसकी किलेबंदी भी की गई थी। क्यों की गई थी, जो ये निचला भाग है इससे अलग रखने के लिए जो दुर्ग क्षेत्र था उसकी किलेबंदी की गई थी। तो ये जो छोटा था शहर, छोटा क्षेत्र था, पर वो क्या था, ऊंचाई पर स्थित था, तो इसलिए इसे दुर्ग कहा गया। तो ये दो याद रखने हैं हड़प्पा सभ्यता को लेकर नगर योजना में किस तरीके की जो नगर योजना थी इसकी। तो यहाँ से इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, हम जब क्वेश्चन देखेंगे एमसीक्यूज़ के तो आपको लगेगा जो पढ़ाया था उसी तरीके के क्वेश्चन भी आए हैं। तो देखिए, जो कालीबंगन की बात की जाए तो कालीबंगन और जो लोथल है वहाँ पर जो है अग्निकुंड मिले हैं, यानी कि जहाँ पर जो यज्ञ वगैरह करवाए जाते हैं तो अग्निकुंड कहाँ पर मिले, कालीबंगन और लोथल में, ये ध्यान रखना है। मोहनजोदड़ो और जो लोथल है उनमें अनागार मिले हैं, यानी कि जो अन्न होता है उसके संरक्षण के लिए जो क्षेत्र होते हैं वो अनागार मिले हैं वहाँ पर, तो मोहनजोदड़ो और लोथल में मिले हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करें जो कुछ नगर हैं वो कैसे होते थे, वहाँ पर जो मिट्टी के बर्तन हैं, पत्थर के बाट, मोहरे, मन के, तांबे, सबसे आपको इम्पोर्टेंट याद रखना है कि जो हड़प्पा सभ्यता है उसमें तांबे की जो वस्तुएं, धातु जो थी ज़्यादा इससे बनी हुई वस्तुएं मिलती थी वहाँ पर, ठीक है। तो जो कुछ नगर रहे हैं उनमें इस तरीके के जो अवशेष हैं वो अभी भी प्राप्त हुए हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़कर हम देखेंगे कि किस तरीके से सामाजिक स्थिति थी, नगर योजना किस प्रकार की थी वहाँ पर, यानी कि जो नगर बनाए गए थे वो किस प्रकार के बनाए गए थे, कृषि किस प्रकार की थी, व्यापार किस प्रकार का था वहाँ पर, हर चीज़ देखनी है। तो चलिए देखते हैं। तो सामाजिक स्थिति की बात की जाए हड़प्पा सभ्यता की, तो वहाँ पर जो क्या किस तरीके से जो किस तरीके की स्थिति थी, तो उसे जांचने के लिए दो विधियाँ होती है, तो उसके बारे में हम डीपली डिस्कस नहीं करेंगे, पर यहाँ पर बस हमें ये देखना है कि किस तरीके की स्थिति रही थी हड़प्पा सभ्यता में सामाजिक रूप से। मृण मूर्तियों की बात की जाए तो जो मृण मूर्तियाँ थी वो उनसे ये पता चलता है कि क्योंकि जो मृण मूर्तियाँ थी वो स्त्रियों की प्राप्त हुई है, तो इससे ये पता चलता है, ये हम अनुमान लगा रहे हैं, केवल ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं मिला हमें, बस हम क्या करें अनुमान लगा रहे हैं जो भी अवशेष वगैरह मिल रहे हैं, जो भी वस्तु वगैरह मिल रही है उनसे, कि वहाँ पर क्या था, मातृ प्रधान जो समाज रहा होगा, ये अनुमान लगाया जा रहा है। इसके साथ साथ जो कुछ नगर हैं उनमें क्या है, भवन आवेश जो हैं हमें प्राप्त हुए हैं, यानी कि जो टूटे फूटे जो भवन हैं वो हमें प्राप्त हुए थे, उनसे जो विलासितापूर्ण जो जीवन है उसके बारे में वहाँ पर हमें पता चलता है कि अगर नगर जो थे, जो भवन जो थे वो काफ़ी अच्छे होंगे देखने में। अब तो हालत ख़राब हो चुकी होगी, फिर भी अगर अनुमान लगाया जाए, अंदर का स्ट्रक्चर देखा जाए तो उससे पता चलता है कि ये विलासितापूर्ण भी रहे हैं, वहाँ पर विलासितापूर्ण जो जीवन है वो भी रहा है वहाँ पर। इसके साथ साथ जो श्रमिक हैं वो वहाँ पर ज़्यादा रहे हैं, यानी कि दास प्रथा जो है वहाँ पर उसका संकेत भी मिलता है श्रमिकों से। इसके क्योंकि वहाँ पर जो श्रमिकों की बस्तियाँ थी इससे पता चलता है कि वहाँ पर दास प्रथा भी रही होगी। इसके साथ साथ वहाँ पर शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का प्रचलन था, ये भी पता चलता है। कैसे पता चलेगा? जो भोजन वगैरह के अवशेष वगैरह रह गए होंगे उनसे पता चलेगा। इसके साथ साथ जो दास्तकार जो हैं यानी कुम्हार वगैरह हैं वो भी क्या थे, वो समाज में एक विशेष दर्जा प्राप्त करते थे, क्योंकि वहाँ पर जो शिल्प है, शिल्प की बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें वहाँ पर मिली है। क्योंकि वहाँ पर क्या था, आपको पता होगा जो इतिहासकार होते हैं उनके लिए जो कूड़ा करकट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है ऐतिहासिक खोज करने के लिए। क्योंकि कूड़े करकट में क्या करते हैं, जो भी शिल्प कार्य के लिए जो भी वस्तुएं होती है, मान लीजिए कुछ भी जो हार वगैरह बनाया जा रहा है और जो एक्स्ट्रा जो माल रह गया, जो छोटे मोटे टुकड़े रह गए, तो उन्हें वो वैसे फेंक देते थे। तो उन टुकड़ों से अब जो इतिहासकार है वो इतिहास के बारे में पता कर लेते हैं। तो इसलिए जो शिल्पकार है, अगर देखा जाए शिल्प जो रहा है हड़प्पा सभ्यता में इंपॉर्टेंट रहा है, इसलिए जो है यहाँ पर समाज में विशेष दर्जा भी प्राप्त करते थे जो कुम्हार वगैरह हैं। अब इसके साथ साथ नगर योजना की यहाँ पर बात की जाए तो किस तरीके की नगर योजना रही होगी हड़प्पा सभ्यता में, तो अगर देखा जाए वहाँ पर जो था, जो ईंटें होती थी वो एक अनुपात में होती थी, एक रेशो में होती थी और सभी की सभी ईंटें बिल्कुल सेम डिज़ाइन की सेम अनुपात में होती थी। तो ये बात चौंकने वाली है इतिहासकारों के लिए, चौंकाने वाली कि जितने भी क्षेत्र हैं उन सारों में जम्मू कश्मीर से लेकर अगर नीचे के एरिया तक आए हम अपने, तो वहाँ तक जो हड़प्पा क्षेत्र रहे हैं उन सब में जो ईंटें हैं वो बिल्कुल समान आकार की रही हैं, समान समान आकार और समान अनुपात की रही है। तो ये चौंकाने वाली बात थी। और पकी हुई ईंटों के जो है नगर प्राप्त हुए हैं वहाँ से, ठीक है। इसके साथ साथ जो घर हैं उनमें एक स्नान घर होता था, ठीक है। इसके साथ साथ वहाँ पर कुएं भी होते थे और इसका जो स्ट्रक्चर घरों का इस प्रकार से होता था, अगर मैं थोड़ा सा डीपली आपको बताऊँ तो घरों का स्ट्रक्चर इस प्रकार से होता था कि बाहर से कोई भी एंट्री कर सकता था और वहाँ पर क्या है, एक कुआं होता था और यानी कि बाहर से कोई भी व्यक्ति एंट्री कर ले और वहाँ पर एक ऐसा रूम होता था जिसमें कुआं होता था और वहाँ पर जाकर वो क्या कर सकता था, जल जो है वो पी सकता था। तो इससे पता चलता है कि जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग रहे होंगे वो क्या है, अतिथि सत्कार भी करते थे। और इसके साथ साथ वो जो रूम इस प्रकार का, वो कमरा इस प्रकार का होता था जिसमें बाहर से कोई भी एंट्री कर सकता था, वहाँ उस रूम से, उस कमरे से अंदर का कुछ भी नहीं दिखता था। तो इससे पता चलता है कि वो क्या है, वो कुछ निजीपन भी रखते होंगे अपना। और इसके साथ साथ हर हड़प्पा जो सभ्यता जिसमें जो नगर रहे हैं उनमें जो घर रहे हैं उनकी एक विशेषता ये भी रही है कि हर घर में क्या है, आंगन होता था।
ठीक है। इसके साथ साथ और भी कई जो विशेषताएं रही हैं, यानी कि बीच में आंगन है, उसके चारों तरफ कमरे होते थे इस तरीके से। और जो खिड़कियां हैं, खिड़कियां बाहर की जो गली होती थी उससे उसके वहाँ पर खिड़कियां नहीं होती थी, यानी कि वो निजीपन को ज़्यादा महत्व देते थे। इन सारी बातों से हमें ये पता चलता है, ठीक है। ये बात यहाँ पर होगी हमारे क्लियर। अब देखते हैं हम आगे बढ़ते हैं। तो हमें जो है हड़प्पा सभ्यता की और नगर योजना की बात की जाए तो वहाँ पर अगर नालों की बात की जाए तो नालों की व्यवस्था बहुत अच्छी थी, ठीक है। सड़कों की व्यवस्था बहुत अच्छी थी, यानी कि जो नाले थे, यानी कि जो नालियाँ होती हैं, यानी कि जो जल निकासी के लिए जो नालियाँ बनाई जाती थी वो इस प्रकार से बनाई जाती थी कि घर की जो एक नाली होती थी वो क्या है, बाहर की गली की सड़क की नाली से जुड़ी हुई होती थी। उसे जोड़ने में कौन कार्य करता था, दीवार कार्य करती थी, ठीक है, इस प्रकार की थी। इसके साथ साथ जो सड़कें थी वो क्या थी, वो जो सड़कें थी वो नालियों से सटी हुई थी, नालियों से लगी हुई थी जैसे मैंने बताया। और इसके साथ साथ जो है नालियाँ जो थी उनमें हल्की सी ढलान होती थी जिससे कि जल का निकासी हो सके। इसके साथ साथ उन्हें साफ़ करने के लिए भी होता था कि ऊपर एक जो है मतलब कि एक पत्थर टाइप रख दिया जाता था जिसे कभी भी हटा सकते थे और उसे साफ़ कर सकते थे। इस तरीके से थी उनकी जो नालियों की व्यवस्था रही है, नालों की व्यवस्था रही है। इसके साथ साथ जो सड़कें थी वो क्या थी, कच्ची होती थी और इसके साथ साथ वो क्या एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम अगली बात करें कला एवं शिल्प की बात करें तो मैंने जैसे कहा बहुत ज़्यादा शिल्प इंपॉर्टेंट रहा है उस टाइम पर हड़प्पा सभ्यता में। तो धातु की बात की जाए, शिल्प में धातु आती है सबसे पहले, और शिल्प में आपको ध्यान रखना है जो कला और शिल्प, शिल्प में अगर देखूँ तो जो चुनहुदड़ो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्षेत्र रहा है शिल्प कार्य के लिए हड़प्पा सभ्यता में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें वहाँ से प्राप्त हुई है, इससे यही अनुमान लगाया गया इतिहासकारों के द्वारा। धातुओं की बात हुए तो पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी से बनी हुई जो वस्तुएं हैं वो सारी प्राप्त हुई हड़प्पा सभ्यता से। तो ये ध्यान रखनी है आपको। तांबा भी यूज होता था उस टाइम पे, कांसा हो गया, सोना, और सोना भी इंपॉर्टेंट है। जहाँ जिस भी क्षेत्र से सोने प्राप्त हुआ है, सोना प्राप्त हुआ है, वो क्षेत्र ऐसा माना जाता था कि वो क्षेत्र क्या था, विलासितापूर्ण जीवन वाला था। जैसे कि अगर अब हम देखें जिसके घर में ज़्यादा सोना होता है वो ज़्यादा विलासितापूर्ण जीवन अपना रखता है, ठीक है, इस तरीके से। इसके साथ साथ शंख भी वहाँ पर मिलते थे। अब अगर और बात की जाए तो मोहर की बात की जाए, क्योंकि हम कला और शिल्प की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर एक पत्थर की जो मोहर है वो भी मिली है। अगर आप में से किसी को पता हो कि जो हड़प्पा सभ्यता है उसकी मोहर कौन से पत्थर से बनी थी, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, और फिर मैं मैं क्या करूँगी, आप सभी को उसका सही आंसर दूंगी कमेंट बॉक्स में। नहीं पता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है, पर मैं आपके आंसर का ज़रूर इंतज़ार करूँगी। अब यहाँ पर ये हो गई मोहर की बात, पत्थर से बनी होती थी और उसके ऊपर क्या है, जानवरों के चित्र होते थे, ये इंपॉर्टेंट है, कला दिखती है इसमें, ठीक है, जानवरों के चित्र होते थे। तो यहाँ पर दिखता है किस प्रकार से जो जानवर हैं वो इंपॉर्टेंट रहे होंगे उस टाइम पर। इसके साथ साथ अगर देखा जाए सत, जो सात हज़ार ईसा पूर्व की बात करें तो उससे पहले जो मेहरगढ़ था उसमें जो कपास की खेती है उसके भी कुछ संकेत मिले हैं हड़प्पा सभ्यता में। तो यहाँ पर और इसको और भी ज़्यादा दृढ़, ये जो संकेत है उसको और भी ज़्यादा और भी ज़्यादा इतिहासकारों के लिए दृढ़ करने में जो है, यानी कपास की खेती होती थी इसको करने में जो पक्की मिट्टी के या फिर जो पक्की मिट्टी के होते थे और जो फेनस होते थे उन पर जो तकलियाँ होती थी वो कपास से ही होती थी, उनकी कताई की जाती थी, ठीक है। फेंस क्या होता था, जो फेंस है वो एक बालू जो रेत होता है उससे उसमें कुछ चिपचिपा जो पदार्थ है वो डालकर बनाया जाता था, आपको ध्यान रखना है। वो जो पक्की हुई मिट्टी वगैरह होगी उन्हें डालकर बनाया जाता था। ये हो गया, इसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो है ये बनाया जाता तो इसके जो है बर्तन वगैरह भी बनाए जाते थे उस टाइम पर। और फिर हम अगर आगे बढ़ें तो यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा है तो इसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी मांगूंगी। ये यहाँ पर उद्योग लिखा है और जैसे मैं रीड कर रही हूँ आप सभी इसे नोट कर सकते हो। जो उद्योग है उस टाइम पर जो कपड़ा वगैरह बुनने के लिए जो उद्योग थे वो रहे होंगे, बर्तन बनाने के लिए बड़ईगिरी हो गई, ठीक है, भवन निर्माण हो गया, धातु कर्म हो गया, हाथी के दांत से बनी हुई जो वस्तु है उनके निर्माण के लिए उद्योग थे, आभूषण निर्माण के लिए उद्योग थे, आपको ध्यान रखना है सारे के सारे। व्यापार की बात की जाए तो जैसे मैंने कहा तांबा जो है इंपॉर्टेंट रहा है, तो तांबा का आयात वो कहाँ से करते थे, ठीक है। जो हड़प्पा कालीन जो क्षेत्र थे उनमें जितने भी लोग थे वो तांबे का आयात कहाँ से करते थे, तो अगर देखा जाए तो आज का जो राजस्थान है वहाँ से किया जाता था। पश्चिम एशिया में जो ओमान है, ये ध्यान रखना है आपको, ओमान से भी जो है ये तांबे का आयात करते थे हड़प्पा कालीन क्षेत्र के लोग। तो ये इंपॉर्टेंट, तांबे का बहुत ज़्यादा जो अगर आयात कहा जाए तो वो ओमान से होता था। इसके साथ साथ अगर कांसे की बात करी जाए तो जो कांसा है वो कैसे, जो कांसा है उसमें तांबा मिलाकर क्या किया जाता था, कांसा किस प्रकार से बनाया जाता था, जो तांबा है उसमें क्या किया जाता था, एक टीन जो है वो मिलाई जाती थी, उसके द्वारा कांसा बनता था। तो वो कहाँ से मिलती थी, वो टीन कहाँ से मिलती थी, वो मिलती थी जो अभी वर्तमान में आधुनिक जो ईरान और अफगानिस्तान है वहाँ उन क्षेत्रों से मिलती थी, ठीक है। ये पहले क्या रहे हैं, हड़प्पाकालीन क्षेत्र रहे हैं। और इसके साथ साथ अगर सोने की बात की जाए, सोना कहाँ से आयात करते थे, तो वो आधुनिक जो पत्थर वगैरह है वहाँ से, इसे करेक्ट करके यहाँ पर आधुनिक कर्नाटक कर लीजिए, कर्नाटक से ही किया जाता था आयात, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बात की जाए तो बहुमूल्य जो पत्थर हैं वो गुजरात हो गए, ईरान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, इन सबसे जो आयात किए जाते थे। अब कृषि की बात की जाए, हड़प्पाकालीन समय में जो कृषि वो किस प्रकार की थी, तो जो पौधे हैं उनके अवशेषों से ज्ञात हुआ है कि जो हड़प्पा वासी हैं वो गेहूं, जौ, दाल, मटर, जो धान हो गया यानी कि चावल, तिल और सरसों, इन सबको उगाते थे। तो ये पौधे के जो अवशेष रह गए हैं उससे अंदाजा लगा है इतिहासकारों ने। और इसके साथ साथ जो पशु हैं वो किस प्रकार के रखते थे, तो पालतू पशु भी रखते थे हड़प्पा कालीन, और शिकार भी करते थे। तो पालतू पशु कौन से रखते थे, गाय, भैंस, भेड़ हो गई और बकरी हो गई, इन सबको पालते थे वो, इसलिए ये पालतू पशु हैं। इसके साथ साथ जो फल है वो किस प्रकार के एकत्रित करते थे, इकट्ठा करते थे, तो हड़प्पा कालीन जो क्षेत्र के लोग थे वो बेर जैसे जो फल हैं उन्हें इकट्ठा करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे और जो है हिरन जैसे जो जानवर हैं उनका शिकार करते थे। ये ध्यान रखना है आपको यहाँ पर। इसके साथ साथ अगर हम धार्मिक जीवन की बात करें, हड़प्पा कालीन समय के जो लोग हैं उनके धार्मिक जीवन की बात करें, तो मानव जो है, मानव, पशु और वृक्ष, इन तीनों के रूप में वो क्या करते थे, उपासना करते थे। इसके साथ साथ अगर उनके धार्मिक जीवन की बात करें तो हिंदू की जो पद्धति है, यानी कि जो हिंदू धर्म है उसकी पद्धति के अनुसार ही मिलती जुलती थी उनकी जो रही है धार्मिक जीवन के बारे में। इसके साथ साथ अगर वहाँ पर जो चक्र वगैरह मिले हैं तो उनसे अंदाज़ा लगाया गया, इतिहासकारों के द्वारा अनुमान लगाया गया है कि वो क्या सूर्य की पूजा करते होंगे। अब जो ये हड़प्पा जो कालीन सभ्यता है उसका एकदम से अंत कैसे हो गया, तो इसका कुछ एक बिल्कुल सही नहीं कह, कहा जा सकता, क्योंकि इतिहासकार जो हैं उन्होंने केवल और केवल अपने अनुमान लगाए हैं, सोचा समझा है, क्योंकि ऐसा कुछ भी उन्हें ऐसा प्राप्त नहीं हुआ है जिससे वो ये कह सकें कि इसकी वजह से जो हड़प्पा सभ्यता है वो उसका अंत एकदम से हो गया। तो अभी तक इसका रहस्य बना रहा है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना, उसके साथ साथ जो हड़प्पा सभ्यता में लिखी जाने वाली जो लिपि है, खरोष्ठी लिपि, उसकी आज तक कोई भी खोज नहीं की गई है। तो अब सभ्यता के अंत की बात करें तो लगभग जो है उनतालीस सौ वर्ष के आसपास जो है हड़प्पा कालीन जो क्षेत्र है वो दिखने बंद हो गए थे। तो यहाँ से ही इसका अंत माना जाता है और इसके कई कारण बताए हैं इतिहासकारों ने। उन्होंने कहा है कि बाढ़ आने की वजह से जो हड़प्पा कालीन जो क्षेत्र हैं वो बिखर गए। तो अगर देखा जाए कि जो बाढ़ है अगर वो आई होगी तो कुछ क्षेत्रों में आई होगी, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता बहुत अफगानिस्तान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से भारत जैसे क्षेत्रों में फैली हुई थी, तो उनमें एकदम से कैसे समाप्त हो गई। कि किसी ने कहा है कि कहीं पर भूकंप भी आया आ गया होगा, अकाल वगैरह पड़ गए होंगे, महामारियाँ हो गई होंगी, ठीक है, आर्य जाति ने आक्रमण जो चल रहे थे उसकी वजह से जो हड़प्पा सभ्यता का नष्ट हो गया। तो ये सारे के सारे अनुमान लगाए गए हैं केवल और केवल। तो अगर बात की जाए इसके बाद हड़प्पा सभ्यता का अंत हुआ तो उसके बाद एक नए जो सभ्यता है, नए नगरों का जो विकास है वो किस प्रकार से और कब हुआ, तो वो हुआ लगभग 1400 वर्ष के आसपास। तो उसके बारे में हम अलग से पढ़ेंगे। तो इसके बाद हमें वैदिक काल जो है, वैदिक जो सभ्यता है उसके बारे में पढ़ना है, तो उसके लिए आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगी। तो इसके लिए अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। और Telegram group जो है हमारा उसे ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जिससे कि आपको वीडियोस की इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिलती रहेगी। धन्यवाद।